हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। हम Home Science के टॉपिक वाइज कुछ समय पहले क्वेश्चन अटेंड कर रहे थे। हालाँकि हम थ्योरी भी अटेंड कर सकते हैं, बट हमने उसको अटेंड नहीं किया था क्योंकि आप लोग में से बहुत कम लोग थे जो उसमें इंटरेस्टेड हो रहे थे। ज़्यादातर लोग ऑब्जेक्टिव फॉर्म में ही इंटरेस्टेड हो रहे थे और थ्योरी को ज़्यादातर बोर्ड पे पढ़ाने में बेस्ट रहता है, इसलिए भी मैंने उसको कराना छोड़ दिया। इधर मैं लाई हूँ फिर से। आज का हमारा टॉपिक है आहार एवं पौष्टिकता। अगर आप सबको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अच्छा लगे और आप चाहें कि इन क्वेश्चन पे आधारित मैं थ्योरी भी लाऊं तो आप सब कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, लाया जाएगा आप सबके लिए वैसा वीडियो। तो अब आज का हमारा जो भी ये क्या बोलते हैं आहार एवं पौष्टिकता से जितने भी क्वेश्चन है, कम से कम कोशिश रहेगी कि एक सेशन में पचास क्वेश्चन कराया जाए। इससे लगभग 400 तक क्वेश्चन है एक टॉपिक से। और इससे पहले भी मैं आप सबको करा रही थी, उसका मैंने pdf सेंड कर दिया था, तो उसमें ज़्यादातर थोड़े नेट के क्वेश्चन थे, इसलिए भी उसको मैंने अभी रख दिया है क्योंकि अभी टीजीटी का फॉर्म निकला हुआ है तो आप सब उसकी तैयारी में लगे हुए हैं, तो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन देखना ज़्यादा बेटर रहेगा। इसलिए भी मैंने दूसरे बुक से जो टीजीटी के अकॉर्डिंग सही रहेगा उससे प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो आते हैं हम आज के अपने पहले क्वेश्चन पे। उससे पहले आप सबसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाती रहूँ। तो आते हैं हम आज के अपने पहले क्वेश्चन पे, और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिएगा एंड लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि कैलोरी के माध्यम से मापा जाता है। तो कैलोरी के माध्यम से क्या मापा जाता है? ऑप्शन ए है ऊष्मा की मात्रा, बी है थर्मल ऊष्मा एंड बी है वाष्प बनने की गति एंड डी है कोई नहीं। तो कैलोरी के माध्यम से क्या मापा जाता है? तो कैलोरी के माध्यम से ऊष्मा की मात्रा मापा जाता है। ऑप्शन ए सही होगा। इस, इसका एक्सप्लेनेशन मैं अभी नहीं कर रही क्योंकि इसमें टाइम लगेगा। अगर आप कहेंगे तो मैं इसका टॉपिक वाइज आपको वीडियो सेशन प्रोवाइड कराऊंगी। बहुत ही अच्छी बुक है जो मैं जिस बुक से मैं करा रही हूँ, बहुत ही अच्छी बुक है और शॉर्ट फॉर्म में सब कुछ दिया हुआ है। चलिए हम उस बुक के कुछ जो चैप्टर हैं वो आहार एवं पौष्टिकता से आज मैं क्वेश्चन करा रही हूँ ना, तो कल मैं उसी से रिलेटेड आपको थ्योरी प्रोवाइड कराऊंगी। तो आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। स्टार्च व चीनी दोनों जिस समूह में आते हैं वो कौन से हैं? प्रोटीन है, वसा है, ग्लूकोज है या फिर कार्बोहाइड्रेट है? तो स्टार्च एवं चीनी दोनों जिस समूह में आते हैं वो कौन सा है?
इसका ऑप्शन डी सही होगा, कार्बोहाइड्रेट। स्टार्च एवं चीनी दोनों कार्बोहाइड्रेट के समूह में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि एक व्यक्ति का भूख से मरना कहा जाता है जब तक उसे पर्याप्त मात्रा में पर्याप्त मात्रा, जब तक उसे पर्याप्त मात्रा में कार्बोहाइड्रेट प्राप्त नहीं होते, भोजन जो वह खाता है उसकी ऊर्जा उपयोग की पूर्ति नहीं करता, उसका वजन कम होने लगता है या फिर शरीर के एपिडेमिक ऊतक कम होने लगता है। तो ये तीनों में से कौन सा आंसर सही होगा? एक व्यक्ति को भूखा मरना कहा जाता है कब? जब वह जिस भी भोजन को कर रहा है, वह भोजन जो वह भोजन खाता है वो भोजन उसकी ऊर्जा की आपूर्ति नहीं करता, उसे ही हम भूखा मरना बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कुछ कुछ मनुष्य के कुछ अंगों में भोजन बचाकर रखा जाता है, इन अंगों के नाम क्या है? यकृत, एपिडिक ऊतक, रक्त या फिर स्नायु। तो मनुष्य के कुछ अंगों में भोजन बचा कर रखा जाता है, उसका नाम क्या है? इसे कूट में आंसर देना है। नीचे आप कूट देख रहे होंगे ए बी सी डी, आप देख लीजिए और आप अपना आंसर टिक कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर चार का आंसर होगा ऑप्शन बी, अ, ब एंड द, यकृत, एडी, एडिपोज ऊतक एवं स्नायु, इसमें भोजन को बचाकर रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी कूट वाला आंसर है। मन, भोजन किस रूप में शरीर में इकट्ठा करके रखा जाता है? ग्लाइकोजन, वसा, ग्लूकोज एवं प्रोटीन। तो इसको भी कूट में आंसर देना है, आप कूट देख के आंसर दे सकते हैं। तो भोजन किस रूप में इकट्ठा करके रखा जाता है, तो उसका आंसर क्या होगा? फाइव का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, अ एवं ब, ग्लाइकोजन एवं वसा में भोजन को इकट्ठा करके रखा जाता है। आप लोगों में से कुछ लोगों के माइंड में ग्लूकोज भी आता होगा, लेकिन नहीं, ग्लूकोज नहीं, ग्लूकोज का हम इस्तेमाल करते हैं, ग्लाइकोजन को इकट्ठा करके रखते हैं। जब हमारे शरीर को ज़रूरत होती है तो ग्लाइकोजन को ही ग्लूकोज के रूप में कन्वर्ट करके इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जब कोई व्यक्ति भूख से मरने लगता है तब वह अपने शरीर का उपयोग भूख मिटाने के लिए करता है। वह सर्वप्रथम उपयोग करता है शरीर में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा, कार्बोहाइड्रेट वसा एवं प्रोटीन या फिर सिर्फ प्रोटीन। तो क्या होगा? तो जब कोई व्यक्ति भूख से मरने लगता है तब वह अपने शरीर का शरीर में उपस्थित शरीर में उपस्थित चीज़ों का इस्तेमाल करके भूख मिटाने के लिए करता है। तो वो क्या है? तो सर्वप्रथम किसका प्रयोग करता है? तो सर्वप्रथम वो ऑप्शन बी कार्बोहाइड्रेट एवं वसा का इस्तेमाल करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, डायबिटीज़ वह रोग है जिसमें मूत्र में डैश होती है। तो नमक होती है, चीनी होती है, प्रोटीन होती है एवं वसा होती है। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही ईजी है, आप सबने आंख बंद करके टिक लगा दिया होगा, चीनी। डायबिटीज वह रोग है जिसमें मूत्र में चीनी आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डायबिटीज डैश इंजेक्शन से नियंत्रित में लाए जा सकती है, तो किसकी? इंसुलिन से, स्ट्रेप्टोमाइसिन से, पेनिसिलिन से या फिर कोई नहीं। तो डायबिटीज़ के लिए ये भी एकदम इजी क्वेश्चन है। डायबिटीज़ के लिए इंसुलिन का इंजेक्शन से उसे नियंत्रण में लाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भोजन का मुख्य कार्य है, भोजन का मुख्य कार्य क्या है? भूख समाप्त करना, ऊर्जा प्रदान करना, ऊर्जा प्रदान करना, स्वाद का आनंद लेना एवं शरीर का विकास करना। तो भोजन का मुख्य कार्य क्या होता है? तो भोजन का मुख्य कार्य होता है ऑप्शन सी, ऊर्जा प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा प्राप्त करने के लिए मनुष्य को खाना चाहिए, मीट खाना चाहिए, चावल खाना चाहिए, मटर खाना चाहिए या फिर गाजर खाना चाहिए। तो इससे पहले जब मैं प्रैक्टिस सेट करा रही थी तो उसमें मैंने आपको बताया था कि चावल में किस मात्रा की न्यूनतम होती है और किस मात्रा की अधिकता होती है। तो कार्बोहाइड्रेट, चावल में कार्बोहाइड्रेट की अधिकता होती है, तो कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा प्राप्त करने के लिए मनुष्य को चावल खाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शरीर का अत्यधिक जरूरी भोजन है, प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स है, विटामिन है एवं खनिज लवण है। तो शरीर का अत्यधिक जरूरी भोजन है प्रोटीन है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखते हैं आज हम कितने क्वेश्चन कर पाते हैं, इससे ज़्यादा शायद जूम नहीं होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने का कार्य करता है हार्मोन, शारीरिक ताप, रक्त एवं एंजाइम। तो भोजन से ऊर्जा प्राप्त करने का कार्य एंजाइम करता है, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अत्यधिक समय तक सूर्य की पराबैंगनी किरणों को ग्रहण कर ग्रहण कर सके दूध में डैश की अधिकता होती है। अत्यधिक समय तक सूर्य की पराबैंगनी किरणों को ग्रहण कर चुके दूध में डैश की अधिकता होती है। तो ऑप्शन ए है विटामिन ए, ऑप्शन बी है विटामिन डी, ऑप्शन सी है कैल्शियम एंड डी है वसा। तो तेरह नंबर का आंसर क्या होगा? सूर्य की किरण, सूर्य के किरणों से हमें कौन सी विटामिन की प्राप्ति होती है? विटामिन डी की। तो सूर्य के किरणों में अगर दूध को ज़्यादा देर तक रखेंगे तो वह उसमें भी विटामिन डी की मात्रा बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूध दूध दूध, घी, मक्खन, हरी सब्जी, मछली आदि से हमें यह विटामिन प्राप्त होता है। कौन सा? Vitamin B, vitamin A, vitamin C and vitamin D. तो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि दूध, घी, मक्खन, हरी सब्जी, मछली आदि से हमें क्या, कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो ऑप्शन बी विटामिन ए प्राप्त होता है। और ये जो बुक है ना, जिस बुक से मैं करा रही हूँ, ये NCERT का बुक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन ए की कमी से डैश रोग हो जाता है, बेरी बेरी, रतौंधी, स्कर्वी एंड कोई नहीं। तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है, इसे नाइट ब्लाइंडनेस के नाम से भी हम जानते हैं। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है। Dash question sorry next question है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए किस विटामिन की आवश्यकता होती है? विटामिन सी की, विटामिन डी की, विटामिन ई की या फिर कोई नहीं। तो हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए विटामिन डी की आवश्यकता होती है, विटामिन डी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा विटामिन हमें सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होता है? Vitamin D, vitamin E, vitamin C and vitamin कोई नहीं। तो कौन सा विटामिन हमें सूर्य से प्राप्त होता है? इस क्वेश्चन का आंसर हमने पहले ही बताया था, विटामिन डी, ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि रिकेट्स रोग होने का कारण डैश विटामिन है। रिकेट्स होने रिकेट्स रोग होने के का कारण डैश विटामिन है। कौन सा विटामिन है? Vitamin A, vitamin D, vitamin C and कोई नहीं। तो इतने समय से हम विटामिन डी के बारे में पढ़ते जा रहे हैं। तो रिकेट्स विटामिन डी की कमी से होता है, रिकेट्स रोग विटामिन डी की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और रिकेट्स रोग बच्चों में होता है, विटामिन डी की कमी से वयस्कों एवं वृद्धों में कौन सा रोग होता है, इसके बारे में मैंने बहुत बार बता चुका है, आप चाहे तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा विटामिन संतान उत्पन्न करने की शक्ति प्रदान करता है? Vitamin E, vitamin K, vitamin D and vitamin C. तो संतान संतान उत्पन्न की शक्ति विटामिन ई प्रदान करता है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि विटामिन जो रक्त स्राव को रोकता है वह है, कौन सा विटामिन जो रक्त स्राव को रोकता है? Vitamin E, vitamin B, vitamin D and vitamin K. तो विटामिन के रक्त स्राव को रोकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा विटामिन खट्टे फलों एवं सब्जियों में पाया जाता है? Vitamin A, vitamin D, vitamin C and कोई नहीं। तो खट्टे फलों एवं सब्जियों में विटामिन सी बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक वयस्क व्यक्ति की औसत प्रोटीन मात्रा जो ग्रहण करनी चाहिए का अनुपात डैश से लगाया जाता है। तो किससे लगाया जाता है? आप ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन ज़्यादा बड़े हैं, अगर मैं पढ़ूंगी तो ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैं इसके डायरेक्ट आंसर बोल देती हूँ। तो कौन सा है? तो इसका ऑप्शन डी सही होगा। फाइव पाँच से सात ग्राम प्रोटीन प्रति किलोग्राम शरीर के भार के प्रतिदिन लेना चाहिए। एक व्यक्ति एक एक वयस्क व्यक्ति की औसत प्रोटीन की मात्रा पाँच से सात ग्राम प्रोटीन प्रति किलोग्राम शरीर के भार के भार के बराबर प्रतिदिन लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि विकसित देश में आहार तालिका में क्या होता है? बारह प्रतिशत प्रोटीन होता है, अड़तालीस प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है, चालीस प्रतिशत वसा होती है या फिर सभी। तो विकसित देशों में, विकसित देशों में एक आहार तालिका में ये सभी होते हैं। ऑप्शन डी सही होगा। बारह प्रतिशत प्रोटीन होता है। ये भी पूछ सकता है कि विकसित देशों के आहार तालिका में कितने प्रतिशत प्रोटीन होता है, तो बारह प्रतिशत प्रोटीन होता है, अड़तालीस प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है एवं चालीस प्रतिशत वसा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, देखते हैं हो सकता है तो आज थर्टी क्वेश्चन कर लेंगे, थर्टी थर्टी करके हम इस सेशन को कंप्लीट करेंगे। तो ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि अभी विकसित हो रहे देश में मुख्य भोजन अन्न होता है जो कि कार्बोहाइड्रेट है। इसका उपयोग तालिका में बढ़कर डैश हो सकता है, पचास प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत, अस्सी प्रतिशत या फिर नब्बे प्रतिशत। तो क्या हो सकता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी, अस्सी प्रतिशत। अभी विकसित हो रहे देशों में मुख्य भोजन अन्य होता है जो कार्बोहाइड्रेट है। इसका उपयोग तालिका में बढ़कर अस्सी प्रतिशत हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक कोयले के, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि एक कोयले के टुकड़े के समान भोजन की शक्ति प्रदान करने की क्षमता को क्षमता को उसे डैश में जलाकर उत्पन्न गर्मी को भाप कर की जा सकती है। तो क्या है? अंगीठी है, माइक्रोवेव है, कैलोरीमीटर है या फिर कोई नहीं। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। एक कोयले के टुकड़े के समान भोजन की शक्ति का भोजन की शक्ति प्रदान करने की क्षमता उसे डैश में जलाकर उत्पन्न गर्मी को माप कर की जा सकती है, तो कैलोरीमीटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शरीर में कैल्शियम की आवश्यकता होती है क्योंकि इसका उपयोग डैश में होता है। तो शरीर में कैल्शियम की आवश्यकता होती है क्यों? तो विकास के लिए, हड्डियों के लिए, दांतों के लिए या फिर सभी के लिए। तो शरीर में कैल्शियम की आवश्यकता इन सभी के लिए होती है। ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि आंतों में उपस्थित बैक्टीरिया द्वारा, आंतों में उपस्थित बैक्टीरिया द्वारा विटामिन बनना है, vitamin B twelve, vitamin C, vitamin A and folic acid. इसका आंसर हमें कूट में देना है। तो क्या होगा? आप कूट का ऑप्शन एक बार देख लीजिए अच्छे से। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, अ एवं द, यानी vitamin B twelve and folic acid. Next question देखते हैं। विटामिन बी वन या थायमिन विटामिन किस रूप में पाया जाता है? ईस्ट में, अन्न में, चावल में या फिर घी में? तो विटामिन बी वन यानी कि थायमिन किस रूप में पाया जाता है? तो ये ईस्ट में पाया जाता है। ऑप्शन ए सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निकोटीन निकोटीन अम्ल मनुष्य शरीर में बना बना सकते हैं डैश से, सब अमीनो अम्ल से, ट्राइटोफैन से, विटामिन सी से या फिर कोई नहीं। तो निकोटीन अम्ल मनुष्य शरीर में बना सकते हैं किससे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी ट्राइटोफैन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डैश एक डच व्यक्ति था जिसने सबसे महत्वपूर्ण खोज की विटामिन, सबसे महत्वपूर्ण खोज की विटामिन और उसका, और उसकी कमी पर, और उसकी कमी पर हाँ डैश एक डच व्यक्ति था जिसने कि महत्वपूर्ण खोज विटामिन और उसकी कमी पर खोज की थी। तो ऑप्शन ए है फेराडे, बी है क्रिस्टन इजिकमैन एंड सी है फेरा, फेराड एंड डी है कोई नहीं। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Option B Christian Eijkman. Christian Eijkman एक डच व्यक्ति था जिसने कि सबसे महत्वपूर्ण खोज की विटामिन और उसकी कमी पर। ये आज के हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। आगे के जो भी क्वेश्चन है ये हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। तीस तीस करके हम क्वेश्चन देखा करेंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। Thanks for watching.